राशि मेष ओवरव्यू।
घर पर आज लड़ाई झगड़े से दूर रहें तो अच्छा होगा। आपके घर में शांति बनी रहेगी, लेकिन अगर आपने अपने गुस्से पर काबू नहीं रखा तो घर की शांति भंग हो सकती है। सबको सम्मान दें ताकि बदले में आपको भी सम्मान मिले। अगर आपकी कार्यालय की समस्याएं घर लाने की आदत है तो घर वालों की खुशी के लिए अपनी ये आदत बदलने की कोशिश करें।
राशि मेष रोमांस।
अपने साथी की वजह से आपकी दयालुता एवं नरम मिजाजी अपनी चरम सीमा पर है। आप पाएंगे कि आप आज आध्यात्मिक, आकर्षक एवं आत्मविश्वास से भरपूर हैं, जिसके कारण आपका साथी शारीरिक एवं भावनात्मक रूप से आपके साथ है। आज आप दोनों ही अच्छे वक्ता एवं श्रोता बने, जिससे आपका रिश्ता अपनी चरम सीमा तक पहुंच सके।
राशि मेष करियर।
व्यावसायिक क्षेत्रों में उन्नति के आसार हैं। आपकी कड़ी मेहनत के फलस्वरूप आपके अधिकारी आपको बोनस दे सकते हैं अथवा पदोन्नति भी संभव है। चाहे जो भी हो, आज का दिन प्रसिद्ध होने और पैसा कमाने का है।
राशि मेष फाइनेंस।
आज आर्थिक मामले में लाभकारी दिन है। आज पैसे की आवक है। यह होशियारी से किसी व्यावसायिक लेन देन से हासिल हो सकता है या फिर पहले किसी निवेश से। जैसे भी हो, आर्थिक स्थिति मजबूत करने के लिए आज का दिन शुभ है।
राशि मेष हेल्थ।
अगर आपको ब्लड शुगर जैसी समस्या है तो आज आपको ध्यान रखना होगा कि शुगर की कितनी मात्रा आप ले रहे हैं। अगर आपको ब्लड शुगर की समस्या ज्यादा बड़ी लग रही है तो डॉक्टर के पास जाएं। आज सेहत से संबंधित परेशानी बनी रहेगी।
राशि वृष ओवरव्यू।
आज आपकी जिंदगी में थोड़ी हलचल सी मची रहेगी। ऐसा लगता है जैसे आपके आसपास की परिस्थितियां बिगड़ रही हैं। वो आपके कार्यस्थल पर कुछ अनचाहे बदलाव भी हो सकते हैं। परेशान ना हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आप बस अपने गुस्से पर काबू रखें। धीरे धीरे सब शांत होता जाएगा।
राशि वृष रोमांस।
आज आप दोनों के मिलकर सामना करने से संबंध की मुश्किलें दूर हो जाएंगी। अपने संबंध को यादगार व खुशगवार बनाने की कोशिश करें। एक दूसरे को हर समय सलाह व साथ दें। संबंध बनाए रखने के लिए याद रखें कि आपसी समझ लंबे समय तक चलने वाले संबंध की नींव रखेगी।
राशि वृष करियर।
आज आपको इस बात का एहसास होगा कि आपको काम करने के लिए ऐसी तकनीकी योग्यता की जरूरत है जो आपके पास नहीं है। कोशिश करें, क्योंकि ये बदलाव किसी न किसी वजह से ही हुए हैं। अगर आप परेशान हैं तो इस बारे में अपने बॉस से बात करें, लेकिन खुद ही ये ना सोच लें कि आप ये काम नहीं कर पाएंगे। आप खुद पर आश्चर्य ना करें।
राशि वृष फाइनेंस
व्यवसाय में धीमी गति से कामकाज चलने के कारण आप आर्थिक रूप से तनाव में घिर सकते हैं, लेकिन चिंतित होने से अच्छा है कि अपने व्यवसाय में सुधार करने की कोशिश करें। कई सारी योजनाएँ जो अधर में लटकी हैं, उन्हें पूरा करने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप पहले इसके लिए सावधानी पूर्वक योजना बनाएँ। आपके लिए अच्छा रहेगा कि कोई नया काम शुरू करें, इससे पहले उन्हें ज़रूर पूरा कर लें जो पहले से ही हाथ में हैं। संभल कर चलेंगे तो अपने आर्थिक लक्ष्य को भी पूरा कर लेंगे। जो भी हो, अच्छे परिणाम के लिए अपनी नीतियों को भी थोड़ा बदलना होगा।
राशि वृष हेल्थ
आज आप कल रात के सपने से परेशान हो सकते हैं। इससे आप ढंग से आराम भी नहीं कर सकते। ज़्यादा परेशान न हो और सकारात्मक सोच लाएँ और पर्याप्त आराम करें।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज का दिन उन विद्यार्थियों के लिए शुभ है जिन्होंने छात्रवृत्ति के लिए आवेदन किया हुआ है। ये अच्छी सूचना आपको अपने शैक्षणिक उद्देश्यों को प्राप्त करने की प्रेरणा देगी। आप इस समय शायद विदेश जाने की सोच रहे हैं। इन सकारात्मक अवसरों का पूरा लाभ उठाएँ।
राशि मिथुन रोमांस।
अपने साथी को अपनी भावनाओं से अवगत कराने पर आप आपसी रिश्तों को और मज़बूत बनाएँगे। आपके विचारों की अभिव्यक्ति से न केवल आज, बल्कि भविष्य में भी मार्ग सुगम हो जाएगा। आपको सावधानी पूर्वक व्यवहार करना होगा। कटु शब्दों से अपने रिश्तों में खटास न आने दें। सदैव ध्यान रखें कि सच्चाई, ईमानदारी और प्यार ही आपसी रिश्तों की डोर को मज़बूत बनाता है।
राशि मिथुन करियर।
आज आपको लगेगा कि कोई आपको सही दिशा दिखा रहा है। ये कोई सलाहकार या फिर आपकी ज़िंदगी में कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति भी हो सकता है। ये व्यक्ति आज आपकी करियर संबंधी उलझनों को सुलझाने में मदद करेगा। इस समय आप उन पर भरोसा करें।
राशि मिथुन फाइनेंस।
धीमी चाल से जीत का इरादा, यही आज आपका आर्थिक मंत्र होना चाहिए। आपको अपने निवेश का तुरंत तो कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा है, पर आगे चलकर लाभ सुनिश्चित है। कोई चिंता ही नहीं कीजिए, एकदम बेफिक्र हो जाइए। सोच समझकर किए निवेश का यही तो फ़ायदा है कि देर से ही सही, पर लाभ होना तय है।
राशि मिथुन हेल्थ।
अगर आप उनमें से हैं जिन्हें खाना बहुत पसंद है तो आज वो दिन है जब आप नई चीज़ों का आविष्कार कर सकते हैं। आज आप भाग्यवान हैं, आपकी पाचन क्रिया ठीक रहेगी, इसलिए आज आप कुछ भी खाकर मज़े लूट सकते हैं।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज आपके घर में सुख शांति का माहौल बना रहेगा। अपने परिवार के साथ बिताए समय का भरपूर आनंद लें। आप खूब बातें करेंगे और एक दूसरे के साथ मज़ा लेंगे। आज अपने आप को तरोताजा करने का दिन है।
राशि कर्क रोमांस।
पारिवारिक स्तर पर आ रही अड़चनें आज दूर हो जाएंगी। आपकी पसंद के पार्टनर के साथ आपकी शादी को लेकर आपके परिवार वालों का विरोध आज थम सकता है। आज मौके का फायदा उठाएं।
राशि कर्क करियर।
आज आपके सहकर्मियों द्वारा समय पर की गई मदद कार्यस्थल पर आपको किसी परेशानी से बचा लेगी। आपको सलाह है कि ऐसे ही एकजुट होकर काम करते रहें। इससे आप अपने बड़े लक्ष्यों को भी आसानी से पा लेंगे। साथ ही चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों से बाहर निकलने के लिए अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति और सही निर्णय क्षमता का प्रयोग करें।
राशि कर्क फाइनेंस।
अगर आप इंजीनियर हैं तो यह आर्थिक दृष्टि से लाभदायक दिन है। आपको एक नए व्यवसाय का आकर्षक मौका मिल सकता है। आपको अच्छी आय अर्थात आमदनी मिलेगी, जिसके लिए आप बहुत खुश हैं।
राशि कर्क हेल्थ।
आज तनाव की स्थिति बन सकती है, इसलिए काम पर या घर पर इस बात का ध्यान रखें। यह परेशानी बढ़ सकती है अगर आप नकारात्मक सोच रखते हैं। खुद में सकारात्मक सोच लाएं और जीवन का आनंद लें। साथ ही खुद को किसी नए कार्य में लगाएं ताकि आप नकारात्मक सोच से बच सकें।
राशि सिंह ओवरव्यू।
इस समय पारिवारिक रिश्तों में प्यार और सद्भावना के प्रबल संकेत हैं। आप भी खुद को परिजनों के बहुत नजदीक पाएंगे। आज आप उनके साथ समय बिताना चाहेंगे तो फिर देर किस बात की है, उनको ले जाइए अपने साथ कहीं बाहर खाना खिलाने और फिल्म दिखाने। साथ बिताए इन पलों को आप ताउम्र याद करेंगे।
राशि सिंह रोमांस।
आज आप रंगीले मूड में होंगे और आपकी किसी आसपास के व्यक्ति से मुलाकात होगी। हल्का फुल्का रोमांस करना हानिकारक नहीं, पर इसको लेकर गंभीर ना हो। अकेले व्यक्ति के लिए आज का दिन अनुकूल नहीं। अगर बात आगे बढ़ती दिख रही है तो उसे आप दिल पर ना लें और यथार्थवादी बनें।
राशि सिंह करियर।
आज आप अपने ऑफिस में अपनी वाक कला का परिचय दे सकेंगे। हालांकि सफलता पाने के लिए आपको अपने उच्चाधिकारियों से बात करते समय बहुत से आत्मविश्वास की जरूरत पड़ेगी। इससे न केवल चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों पर विजय पा सकेंगे, बल्कि तनाव भरी परिस्थितियों में भी आसानी से काम कर सकेंगे और साथ ही अपने लक्ष्यों को भी आसानी से प्राप्त कर लेंगे।
राशि सिंह फाइनेंस।
आज खर्चे ज्यादा हैं, इसलिए होशियारी इसी में है कि हाथ थोड़ा खींच कर चलें। इस कठिन स्थिति से निपटने में अपनी समझदारी दिखाएं। फिर भी इसे लेकर बहुत चिंतित मत होइए। आपके मन की शांति धन दौलत से कहीं अधिक है। इस हालात को गुजरने दें।
राशि सिंह हेल्थ।
गर्भवती महिलाओं को अपने खान पान का ध्यान रखना होगा। चुस्त रहना अच्छी बात है, परंतु जरूरत से ज्यादा कार्य न करें। आज के दिन आप सावधान रहें व खुद पर ध्यान दें।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आखिरकार अब आपके विचारों में स्पष्टता आएगी और कुछ गंभीर मुद्दों पर आप स्पष्टता से सोच पाएंगे। हर समस्या का समाधान अब आपको साफ दिखने लगेगा। इसी स्पष्टता से आपको सफलता भी मिल सकती है।
राशि कन्या रोमांस।
आपको चाहिए कि आप आकर्षक व्यक्तित्व वाले अपने साथी को अपने वश में कर सकें। जिंदगी का मजा लेने के लिए आपको चाहिए कि आप किसी शांत एवं प्राकृतिक रूप से भरपूर किसी रोमांटिक स्थान पर जाएं, जहां आपको कोई तंग न करे। इस प्रकार आप एक दूसरे को भली प्रकार जान सकेंगे। इस प्रकार बाहर जाने से न केवल आपकी बोरियत दूर होगी, वरन जिंदगी के नए आयाम भी मिलेंगे।
राशि कन्या करियर।
आपकी वाक चतुरता आज ऊंचाई के शिखर पर रहेगी। आप हमेशा से ही शब्दों से खेलने में माहिर रहे हैं तथा आपकी चतुराई जग जाहिर है। आपकी हंसी मजाक की आदत के व्यावसायिक व व्यक्तिगत क्षेत्र में चर्चे हैं। इसी वजह से आपको ऑफिस में कोई बहुत ही सम्मानीय काम करने का मौका मिल सकता है।
राशि कन्या फाइनेंस।
यदि आप अपना निवेश कहीं और करने की सोच रहे हैं तथा जमीन जायदाद पर आपका ध्यान है तो आपको थोड़े समय का इंतजार करना चाहिए, क्योंकि अभी यह लाभप्रद नहीं होगा। अभी इस पर शोध कर लें। आज आप जमीन जायदाद संबंधित कागजात दस्तखत ना करें।
राशि कन्या हेल्थ।
आज आपको अपनी शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक क्षमता को बढ़ाना होगा। आप जिम और योग से अपने काम करने की क्षमता को बढ़ा सकते हैं। व्यायाम के अंत में आप पाएंगे कि आप पहले से ज्यादा ताकतवर हो गए हैं। आपकी सेहत और आत्मविश्वास दोनों ही बेहतर होंगे।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप खुद को बुरी संगत में फंसा हुआ पाएंगे, जिससे आपकी छवि बिगड़ सकती है। अब आपको जरा संभल कर चलना चाहिए, क्योंकि इंसान अपनी संगति से ही पहचाना जाता है। बुरे लोगों के साथ से आपको बहुत नुकसान हो सकता है।
राशि तुला रोमांस।
आज आपको छोटे छोटे मुद्दों को लेकर अपने पार्टनर के साथ झगड़ों का सामना करना पड़ सकता है। आप पार्टनर को दिए गए वादों को पूरा करने में अपने को असमर्थ पाएंगे, जो और भी ज्यादा मनमुटाव का कारण बनेगा। अनेक मामलों में कुछ सामाजिक समस्याएं भी दिन को चुनौतीपूर्ण बना सकती हैं। ऐसी शादियां जिनमें नजदीकी रिश्तेदारों की सहमति नहीं है, आज खटाई में पड़ सकती हैं।
राशि तुला करियर।
यदि आप फैशन जगत में काम करते हैं अथवा कला के क्षेत्र में हैं, तब आज का दिन नवीन अवसरों से भरा हुआ है। इन अवसरों में विदेश भ्रमण का भी मौका हो सकता है। ये सकारात्मक बदलाव हैं, इनका फायदा उठाइए।
राशि तुला फाइनेंस।
अगर आप जमीन जायदाद से जुड़े किसी सरकारी मामले में फंसे हुए हैं तो आज आपको कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। आज आपको किसी लंबे अरसे से चले आ रहे विवाद से छुटकारा मिल सकता है। इस सफलता से आपको निश्चित रूप से शांति मिलेगी, परंतु आप इसे पूर्ण जीत ना समझें और तब तक प्रयत्न करते रहें जब तक कि यह मसला पूर्ण रूप से ठीक ना हो जाए।
राशि तुला हेल्थ।
अगर आप अच्छी तैराकी नहीं जानते तो कोशिश करें कि आप गहरे पानी से दूर रहें। आज आपके साथ पानी से संबंधित कोई घटना घट सकती है। किसी गहरे तालाब या सरोवर से दूर ही रहें, वरना आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। बाद में पछताने से अच्छा होगा कि आप पहले ही खुद को सुरक्षित रखें।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज अचानक ही आपका कोई मित्र आपको ईमेल भेजेगा या फिर फोन करेगा। ये दोस्त शायद कुछ दिनों के लिए आपके घर रहने आ जाए। उसकी खातिरदारी करने के लिए तैयार रहें। अपने मित्र के साथ खूब मजा करें।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आज आप अपनी रोमांस से भरी जिंदगी से बोरियत महसूस कर रहे हैं। आपको चाहिए कि अपने दिनचर्या में कुछ बदलाव अवश्य लाएं। शहर से बाहर घूमने जाएं या किसी सामाजिक गतिविधि में भाग लें। केवल अपने साथी के साथ, अन्यथा अन्य जोड़ों के साथ जिंदगी के भरपूर मजे लें। आज का दिन रोमांस से भरपूर होगा। आपको उसका सकारात्मक नतीजा भी देखने को मिलेगा।
राशि वृश्चिक करियर।
आज आप पाएंगे कि जिस वैकल्पिक मार्ग को आप खोज रहे थे वो आपको मिल सकता है। खासकर चिकित्सा के क्षेत्र में यदि आप वैकल्पिक चिकित्सा के किसी अवसर की तलाश कर रहे हैं तो वो आज पूर्ण होगी। हो सकता है कि एलोपैथिक चिकित्सा आपके लिए ठीक न हो और आप वैकल्पिक तथा आयुर्वेदिक चिकित्सा की ओर जाना चाहते हों।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
यदि आपका विदेशी ग्राहकों से लेन देन है तो आज आपको आर्थिक फायदा होगा। नए ग्राहक भी बनेंगे और बड़ा ऑर्डर भी देंगे। इसलिए इस मौके का फायदा उठाएं। आपको लगेगा कि आपने इसके लिए बड़े परिश्रम किए हैं। बहरहाल आर्थिक रूप से दिन काफी लाभकारी है।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आपके साथी के स्वास्थ्य के कारण आप कुछ परेशान हो सकते हैं, पर सच में चिंता करने की बात नहीं है। बस आप उनका हौसला बढ़ाएं। अगर आपको लगे तो डॉक्टर से सलाह लें। आपका सहारा आपके साथी के लिए महत्व रखता है।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज आप जो भी बोलें सोच समझकर ही बोलें, ताकि बाद में आपको पछताना ना पड़े। आज कुछ गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं, इसलिए सावधान ही रहें। अपने विचारों को स्पष्टता से अभिव्यक्त करें और साथ ही दूसरे व्यक्ति की बात को भी ध्यान से सुनकर समझने की कोशिश करें। ऐसा करने से आप आसानी से किसी भी गलतफहमी को दूर कर सकेंगे।
राशि धनु रोमांस।
आप अपनी नई और अच्छी सोच के कारण अपने साथी का ध्यान अपनी ओर केंद्रित करेंगे। आप में इस बदलाव के कारण आपका साथी आपका साथ पाने में खुशी महसूस करेगा।
आपकी सकारात्मक सोच भविष्य में आपके रिश्तों को और अधिक मजबूत आयाम प्रदान करेगी।
राशि धनु करियर।
आज भले ही आपके दिमाग में कोई नया आजीविका का विकल्प हो, लेकिन आज का दिन उसे चुनने का बिल्कुल भी नहीं है। किसी भी नई योजना के लिए लंबा समय लेकर सोच विचार करें। अपने सभी विकल्पों की पड़ताल करने के बाद ही कोई निर्णय लें।
राशि धनु फाइनेंस।
आज आप अपनी ऊपरी कमाई को अपने दोस्तों और परिवार के मनोरंजन पर खर्च करेंगे। आप बहुत दिनों से काम से फुर्सत निकालकर कहीं मौज मस्ती करना चाह रहे थे, सो आज अपने ग्रुप के साथ जाइए, उन पर कुछ पैसा खर्च कीजिए। आज खर्च हो रहे पैसे की फिक्र मत कीजिए, बस जाइए और दोस्तों के साथ आनंद कीजिए।
राशि धनु हेल्थ।
आज आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, मगर आज आपको छोटे मोटे दर्द से लड़ना होगा। आज आपको हल्का व्यायाम करना होगा। बड़ी समस्या से ना घबराएं, क्योंकि स्वास्थ्य की परेशानी ज्यादा दिन के लिए नहीं है। पेट को ठीक रखने के लिए पौष्टिक खाना खाएं।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज आपके किसी यात्रा पर जाने का योग बन रहा है। आप शायद इस यात्रा पर परिवार के साथ जाएं। शायद ये छोटी सी ही यात्रा हो, लेकिन इसका आपके जीवन में बड़ा महत्व होगा। आप इस यात्रा का पूरा मजा लें।
राशि मकर रोमांस।
आज के दिन आपसी रिश्ते बनाएं एवं उन पर अपना ध्यान केंद्रित करके अमल करें। अपने साथी को अपनी भावनाओं से अवगत कराएं, जिससे आपको सकारात्मक फल भी प्राप्त हो सके। इस समय आपको अपने जीवन साथी के साथ अकेले में एक दूसरे के साथ मन बहलाव करना चाहिए। आप प्रेम में डूबे रहना चाहते हैं तो अपनी आंखें बंद कर लें, अन्य रास्ते खुल जाएंगे। आप देखेंगे कि आपका साथी आपके साथ भरपूर है।
राशि मकर करियर।
आज आप किसी सेमिनार या कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता करेंगे, जिससे कि आपके करियर को बहुत लाभ मिलेगा। लोगों से मिलने में हिचक ना करें, इनमें से किसी न किसी से आपको आने वाले समय में लाभ जरूर होगा।
राशि मकर फाइनेंस।
यह सही वक्त है कि आप अपनी आर्थिक जिम्मेदारियों को समझें और अपने आर्थिक लक्ष्य हासिल करने के लिए पूरी कोशिश करें, चाहे इसमें जो भी जोखिम हो और जितनी भी कड़ी मेहनत करनी पड़े, आगे बढ़ें। आज आप शेयर बाजार में निवेश करना चाह रहे हैं तो यह सही मौका है। निवेश के जो नए मौके सामने आ रहे हैं उनमें पूरी समझदारी के साथ आगे बढ़ें और मौके को जल्दी हथिया लें। बस ध्यान रखिए कि आर्थिक लक्ष्य को पाने के लिए कड़ी मेहनत और सही फैसला बहुत जरूरी है।
राशि मकर हेल्थ।
आज आप खुद को शांत और अच्छा महसूस करेंगे। कुछ घर और काम का बोझ कम होना शुरू हो जाएगा, इसलिए आखिरकार आज आप राहत की सांस ले पाएंगे। आप योग और ध्यान में मन लगाए रखें ताकि आपको शांति मिलती रहे।
अपने घर वालों के साथ टहलने का लुत्फ उठाएँ।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आपको अचानक कोई खोई हुई वस्तु मिल जाएगी। ये कोई प्यारा सा तोहफा, कोई कीमती चीज़ या फिर कोई महत्वपूर्ण दस्तावेज़ भी हो सकता है। कुछ भी हो, अब आप इसे संभाल कर रखें और इसके मिल जाने की खुशी में अपने सितारों को धन्यवाद दें।
राशि कुंभ रोमांस।
आज आप और आपके पार्टनर के लिए बहुत अच्छा दिन है। अगर आज आप किसी आयोजन में लगे हैं तो आपके पार्टनर आपको एक बहुत अच्छा तोहफा दे सकते हैं। आप इसकी भरपूर तारीफ़ करेंगे। आज आप एक दूसरे के प्यार को परवान तक ले जाने में सफल होंगे।
राशि कुंभ करियर।
आज आप अपनी छाती चौड़ी करके शान से चल सकते हैं, क्योंकि आपने व्यावसायिक क्षेत्र में एक ऐसी समस्या को हल किया है, जिसे कि हल करना किसी के लिए भी संभव नहीं था। आपकी मेहनत से आपके घर व कार्य क्षेत्र में परिस्थितियाँ सुधर रही हैं, इसलिए आप मज़ा लें।
राशि कुंभ फाइनेंस।
आज तो आपके सामने व्यवसाय के एक दो नहीं, बल्कि बहुत सारे प्रस्ताव होंगे, जो आपके व्यवसाय को एक नई चमक देंगे। इस नए मौके का भरपूर लाभ उठाइए, क्योंकि ऐसे मौके बार बार नहीं आते। इन दिनों हो रही भरपूर आमदनी में से कुछ रकम आड़े वक्त के लिए बचा कर रखिए।
राशि कुंभ हेल्थ।
आज आपको महसूस करना होगा कि ज़्यादा देर तक कंप्यूटर पर बैठने से नुकसान हो सकता है। रोज ब्रेक लें। आज आपकी आँखों में दर्द या गर्दन में परेशानी हो सकती है। समय पर आराम लें और अपनी कलाई और उंगलियों को भी आराम दें। हो सकता है कंप्यूटर पर बैठने से आपको दर्द की समस्या हो। ध्यान रखें, अपनी आँखों पर ज़्यादा दबाव न डालें।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज आपका आत्मविश्वास शिखर पर रहेगा। इसका पूरा लाभ उठाएँ। आप अपने आत्मविश्वास व सकारात्मक सोच से अपने आसपास के लोगों को प्रभावित करेंगे। हो सकता है कोई आपसे प्रभावित होकर कोई अच्छा सा अवसर प्रदान करे, जिसे आप बिल्कुल खोना नहीं चाहेंगे।
राशि मीन रोमांस।
आज आप खुले दिल से अपने पार्टनर से मन की बात कह सकेंगे। खुलापन और ईमानदारी रिश्ते की जान होती है, पर वैसे शब्द हमेशा नहीं आते। आज आप अपनी शानदार स्थिति से संतुष्ट होंगे और आप दोनों का रिश्ता गहरा होगा। बातचीत सुनहरा परिवर्तन लाएगी।
राशि मीन करियर।
आज आपको कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। विषम परिस्थितियों में भी आसानी से काम कर लेने के कारण आप बहुत आगे बढ़ सकेंगे। आप में वो काबिलियत है जो आपके अधिकारी आपसे चाहते हैं।
समय के साथ आपके करियर में उतनी वृद्धि जरूर होगी जितना कि आप सोचते हैं।
राशि मीन फाइनेंस।
अपने काम में अपनी महारत के कारण आपको आज आर्थिक लाभ की अच्छी खबर मिलेगी। असल में आप अपनी नियोक्ता के लिए अच्छी कमाई करेंगे और बदले में वे आपको इसका इनाम देंगे। करियर और आर्थिक मामले में ये आपके लिए उपलब्धि है जिसके आप असली हकदार भी हैं। सब आपकी मेहनत से हुआ है, इसका लुत्फ उठाइए।
राशि मीन हेल्थ।
आप स्वास्थ्य के मामले में आज अच्छा महसूस नहीं करेंगे। ये ज्यादा गंभीर तो नहीं, परंतु आप कुछ ढीला महसूस करेंगे। आप कुछ ऐसा करें जिससे आप बेहतर महसूस करें। अगर ऐसा होता है तो आप कुछ व्यायाम या योग करें ताकि आपको दर्द से छुटकारा मिल सके। ऐसी परेशानी तो आती जाती रहेगी, परंतु आप कुछ ऐसा न करें जिससे आपकी छोटी परेशानी बड़ी बन जाए। आज आप थोड़ा ध्यान रखें।